जैन साथियों, आज समिधान की इस क्लास में आम लोग तीन महतपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं इन तीनों इस टॉपिक से विभिन परिच्छाओं में बार बार प्रस्न पूछे गए हैं साथियों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दवा दें ताकि क्लासे से जुड़े अपडेट आपको मिलते रहें तो आईए देखते हैं आज के हमारे क्या है टॉपिक जो पहला हमारा टॉपिक है वो है समिधान के भाग इससे परिच्छा में प्रस्न पूछे गए हैं जैसे इस तरह से पूछ लेगा भासा किस भाग से संबंदित है ओप्सन देदेगा 17, 18, 19, 20 और आपको एक ओप्सन टिक करना रहेगा दूसरा जो आज का हमारा टॉपिक है वो है अनसूचियां एक से बारा तक अनसूचियां इनसे भी बार बार प्रस्न पूछा गया है छोटा से टॉपिक है मुस्किल से 5-7 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा और तीसरा जो हमारा है टॉपिक वो है महतपूर समिधान संसोधन दोस्तों टॉपिक को इस्टार्ट करने से पहले एक सब्दा वाली को इसपश्ट कर दूँ क्योंकि बार बार C.A. का आगे टॉपिक में जिक्र आएगा तो उसको पहले इसपश्ट कर दूँ C.A. का मतलब होता है Constitution Amendment Act यानि समिधान संसोधन अधिनियम तो आईए आज का अपना पहला टॉपिक देखते हैं समिधान के भाग आप लोग स्क्रीन को उपर देख पा रहे होंगे जैसा कि पहली क्लास में चर्चा कर दी गई थी कि मूल समिधान में 22 भागते वर्तमान में 25 हैं तो बाद में जो भाग जोड़े गए उनको एक नजर में देख लेते हैं परिच्छा की दरश्टी से महतपूर्ण है जो पहला है हमारा वो है भाग 4.A इसको कब जोड़ा गया 42 समिधान संसोधन 1976 में जोड़ा गया क्या था इसमें मौलिक कर्तव दूसरा है भाग 9.A इसको कब जोड़ा गया 74 समिधान संसोधन 1995 सहरी इस्थानी सरकार तीसरा है भाग 9.B 97 संदान संसोधन 2011 सहेकारी समितियां चौथा है भाग 14.A 42 समिधान संसोधन 1976 इसमें क्या है ट्रिब्यूनल यानी की अधी करण दोस्तों मौल समिधान में कुल 22 भाग थे और बाद में 4 जोड़े गए तो टोटल कितने हो गए 26 हो गए लेकिन हम या कितने देख रहे हैं 25 तो ये 25 क्यों है आगे अभी आपको लेक्चर में पता चलेगा अब जो समिधान में भाग है उनको एक एक करके देख लेते हैं डारेक्ट इनसे भी पूँच लेता है तो देखते हैं जो भाग एक है हमारा उसमें क्या है संग एवम इसके राज चेतर भाग एक में क्या है संग एवम इसके राज चेतर भाग दू नागरिकता भाग तीन मौलिक अदिकार भाग चार राज के नीती निदेशक तो भाग चार एक मौलिक करतब एक्क्यामन का यानि कि ये अनुछेद एक्क्यामन का भाग पाच संग सरकार भाग छे राज सरकार भाग साथ निरस्ट, इसको निरस्ट कर दिया गया, तभी हमारे कुल भाग 25 हैं, भाग 8, संग सासित प्रदेश, संग सासित प्रदेश कौन कौन से होते हैं, एक नजर उनको भी देख लेते हैं, लद्दाक, जमु एंड कस्मीर, अंडमान निकोबा, लक्षदीब, चंडीग दिल्ली, दादर एंड नागरहवेरी, प्लस धमेनेंड दीप, और पुडू चैरी, कुल हमारे संग सासित प्रदेश कितने हैं, आठ हैं, दोस्तों परिच्छा की दरश्टी से जो भाग इंपॉर्टन्ट हैं, उनको पीले से हाइलाइट कर दिया है, तो आप इनको चाहें तो कॉपी पे नोट कर लें, आगे देखते हैं, भाग नो, भाग 9 किस से संबंधी दे, क्रामीर इस्तानी सरकार, भाग 9 ए सहरी इसतानी सरकार, भाग 9 भी सहकारी समीती, भाग 10 में किया है अनसूचितवा जंजाती छेतर, भाग 11 संग राजियों के बीच संबंद, भाग संग राज्यों की सेवाएं भाग 14 अधिकरण यानि की ट्रिब्यूनल आगे देखते हैं भाग 15 चुनाओं भाग 16 कुछ वर्गों के लिए विशेश उपमंद भाग 17 राजमासा भाग 18 आपात उपमंद भाग 19 विविद भाग 20 समिधान संसोधन भाग 21 आइस्ताई संक्रमन काली नुपवंद और भाग 22 संचित नाम और प्रारंब दोस्तों ये थे हमारे समिधान के भाग अब आगे जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है अनसूचियों का तो आईए एक नचर उन पर भी डाल लेते हैं अनसूचियां पहले ही बता दिया गया था मूल समिधान में 8 अनसूचियां थी वर्तमान में 12 हैं तो देख लेते हैं पहली अनसूचि में क्या है पहली अनसूचि राज एवं संग सासित प्रदेश दूसरी अनसूचि वेतन भत्ते और पैंसन इसमें कौन कौन आएगा रश्ट पती और राज के गवर्नर लोकसबा और विदान सभा के अध्यच और उपाध्यच राज सभ और विदान परिशत के सभापती और उपसभापती सुप्रीम कोर्ट वा हाई कोर्ट के जज नियंत्रक वा महालेखा परिच्छक कैग आगे देखते हैं तीसरी अनसोची सपत इसमें कौन कौन आएगा संग वार राज सरकार के सभी मंतरी सांसद लोकसबा राज सभा के MLA MLC विदान सभा और विदान परिशत के हाई कोर्ट वा सुप्रीम कोर्ट के जज नियंत्रक वा महालेखा परिच्छक कैग चौथी अनसोची राज सभा में सीटों का आवंटन यूपी में राज सभा की सीटें 31 हैं इंपॉर्टेंट है नोट कर लीजेगा पाँचवी अनसोची अनसोची छेत्र तथा अनसोची जनजातियों के प्रसासन और नियंत्रन से सम्मंदित है चटवी अनसोची असम, मेगाले, तिरपुरा, मिजोरम के जनजाति छेत्रों का प्रसासन और नियंत्रन आगे देखते हैं सातवी अनसोची सातवी अनसोची जो है वो सूचियों से सम्मंदित है सूचियां कितनी है तीन कौन-कौन सी संग सूची, राज सूची, समवर्ती सूची इनको जब आगे क्लास करेंगे तो इनको और विस्तरित में पढ़ेंगे कि इनमें कौन-कौन से विसे हैं उनको सभी विस्तरित रूप से पढ़ेंगे यहां केवल इतना जाल ले रहे हैं कि सात्वी अन्सूची सूचियों से सम्मंदित है आठवी अन्सूची भासा से सम्मंदित है मूल समिधान में 14 भासाओं को माननेता प्रदान की गई थी वर्तमान में 22 भासाओं को माननेता प्रदान की गई है और यह important है कि अंग्रेजी को 22 भासा में सामिल नहीं किया गया है, अभी जो वीडियो 2018 वाला 2023 में पेपर हुआ है, उसमें भी ये प्रस्ट पूछा गया था, नभमियन सूची भूमी सुधार से संबंदित है, इसको पहला समिदान संसोधन करके 1951 में जोड़ी गया, जो हमारी ग्यारवियन सूची इसमें क्या है, नगरपालिका की, सक्तिया, इसको कब जोड़ा गया, चोहत्रमा समिदान संसोधन 1993 में जोड़ा गया, दोस्तों, आज के जो हमारे तीन टॉपिक थे, समिदान के भाग, अनसूचियां और महतपूल समिदान संसोधन, तीनों ही समाप्त हुए, इस मुश्किल से 10 मिनट की क्लास में आपको बहुत ही ज्यादा कंटेंट प्रवाइड करा दिया गया है, जो परिच्छा की दरश्टी से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो साथियों क्लास का जो फीड़ बैक है वो कमेंट सेक्षन में देना ना बूले, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए,